राधे राधे फ्रेंड, बैकुंठ चतुर्दशी की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ। और आज बैकुंठ चतुर्दशी है। बैकुंठ चतुर्दशी के दिन दीपदान किए जाते हैं और पूजा भी होते हैं, शिव भगवान और विष्णु भगवान की पूजा भी की जाती है। तो यहाँ पे देखिए चौदह दीपदान किया जाता है। तो चौदह दीपदान में नहीं कर सकते तो कम से कम पांच दीपक ज़रूर प्रज्वलित करेंगे, दीपदान करेंगे। तो ये मध्य रात्रि में ही दीपदान किए जाते हैं क्योंकि आज श्री हरिहर मिलन का दिन है। आज शिव भगवान विष्णु भगवान का मिलन होता है। तो आज हम पांच दीपक यहाँ पे दीपदान करेंगे। तो मिट्टी का इस तरह से दीपक ले लेते हैं। पहले इसको धो के सुखा के फिर उसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। तो सरसों तेल अगर नहीं है तो तिल का तेल भी डाल सकते हैं। हम यहाँ सरसों का तेल डालकर दीपक प्रज्वलित करेंगे और उस पर लंबी या गोल रुई बत्ती आप लगा दीजिए। उसमें दीपक को पूजन कर लेते हैं रोड़ी से, चंदन से, इस तरह से पूजन कर लीजिए। और पांच दीपक हम कहाँ रखेंगे तो आप लोगों को वीडियो में शेयर करेंगे। और थोड़े से तिल समर्पित करते हैं। बैकुंठ चतुर्दशी के दिन ये काम करने से बैकुंठ धाम की प्राप्ति होती है, बैकुंठ धाम की दरवाज़ा खुलते हैं, रास्ता खुलते हैं। तो ये काम हमें bekunthchaturdashi ke din मध्य रात्रि को ही करना चाहिए। तो मध्य रात्रि के समय हम ये दीपक प्रज्वलित करेंगे। तो चौदह दीपक अगर नहीं कर सकते दीपदान तो कम से कम पांच दीपक जरूर दीपदान करें। तो इस तरह से देखिए पांचों दीपक को हम घर के मंदिर में प्रज्वलित कर लिए हैं। अब हम सबसे पहला दीपक जो है वो घर के मंदिर में लगाएंगे। और दीपक को हम जब हम दीपक रखेंगे तो इस तरह से खाली नहीं रखना है, उसके या तो चावल रख दीजिए या तिल या फिर फूल, आसन, फूल का आसन भी दे सकते हैं। तो हम चावलों पे आसन दे के फिर हम दीपक को रख रहे हैं। पहला मंदिर के पास रखिए, दूसरा तुलसी माता के पास रखेंगे। तो उसके बाद आकाश दीप दान भी किया जाता है। तो आकाश दीप दान देखिए यहाँ पे बाहर में चंद्रमा दिख रहा है। तो थोड़े से दीपक को वहाँ पे दिखा के फिर हम दीपक को भी वहाँ पे रखेंगे। आकाश दीप दान होगा। फिर समी समी पौधा है, समी पौधा के पास रखेंगे। आपके पास अगर केले का पेड़ है या फिर बेल का पेड़ तो आप वहाँ भी रख सकते हैं। तो हम यहाँ पे देखिए और एक दीपक द्वार के पास दक्षिण दक्षिण और रखना है तो द्वार में भी इस तरह से दिखा के रख देंगे। तो फ्रेंड अगर दीपदान का वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। राधे राधे।